कल बलवंत सिंह मनकोटिया ने दिल्ली में बीजेपी का दामन थाम लिया और तमाम अटकलों पे विराम लग गया कि क्या वो बीजेपी में जाएंगे, नहीं जाएंगे, आपसे के निकाले जाने के बाद क्या कुछ करेंगे वो, क्या अपने दोबारा पैंथर पार्टी में चले जाएंगे या फिर अपना दल बनाएंगे या फिर गुलाम नबी आज़ाद के साथ जाएंगे। बहुत सारे ऑप्शंस खुले हुए थे, लेकिन बीजेपी ज्वाइन करके बलवंत सिंह मनकोटिया ने तमाम अटकलों पे विराम दे दिया। बलवंत सिंह मनकोटिया के एक बहुत क्लोज शख्स जो हैं, उनके साथ चलने वाले सतबीर सिंह मन्हास मेरे साथ हैं। हमेशा उनके साथ खड़े रहे हैं और बेबाकी से आवाज़ उठाई है और ख़ास तौर पे जम्मू के युवाओं के मुद्दे की। लेकिन जो हमेशा हम सतबीर सिंह मन्हास को देखते रहे, ये बीजेपी को पॉलिसीज़ को लेकर क्रिटिसाइज़ करते रहे, कई सारे स्कैम्स हुए उसको लेकर बीजेपी को क्रिटिसाइज़ करते रहे। लेकिन अब बलवंत सिंह मनकोटिया क्योंकि बीजेपी में है, तो क्या अभी भी सतबीर सिंह मन्हास बीजेपी को क्रिटिसाइज़ करेंगे? सतबीर जी, ये तो वही बात होगी ना कि आप जिस पार्टी को कोसते रहे और आपका घर का ही बंदा उस पार्टी में चला गया, तो आपको कहीं ना कहीं एक सॉफ्ट कॉर्नर लेना पड़ता है कि अब मैं कैसे बोलूँगा, क्योंकि मैं इसके साथ भी चलूँगा, ये भी मेरा बड़ा क्लोज़ है और इस पार्टी के खिलाफ मेरी विचार हमेशा सोच रही है, तो इस पार्टी की मैं तारीफ तो नहीं कर सकता, बट मैं बोलूँगा भी नहीं। अब सतबीर सिंह मन्हास क्या करेगा? क्या वो बीजेपी के खिलाफ बोलेगा, जम्मू के मुद्दे उठाएगा या फिर साइलेंट होके कुछ और चीज़ों में लग जाएगा?
नहीं, बिल्कुल नहीं। ये सबसे बड़ी बात है कि बलवंत सिंह जी के साथ मेरे बड़े अच्छे रिलेशन हैं, लेकिन कल 4 बजे के बाद वो बीजेपी के सदस्य हो चुके हैं। तो मैं इस पे आपका पहले जो एक शक शंका है उसको दूर कर देता हूँ। अब बलवंत सिंह मनकोटिया जी के बारे में मैं उनको डिफेंड नहीं कर सकता। रीज़न उसका ये है कि मैंने बीजेपी को जमकर क्रिटिसाइज़ किया है उनकी पॉलिसीज़ को लेकर। ये आपने बड़ी सही बात कही, पॉलिसीज़ को लेकर किया, बाकी मेरे उस, उनके साथ कोई ज़मीन जायदाद के कोई लेने देने थे नहीं कि मैं बीजेपी को क्रिटिसाइज़ करता हूँ। अब वो उस पार्टी के एक वरिष्ठ नेता हो चुके हैं, उसके मेंबर हो चुके हैं। मेरा उनके साथ जो पर्सनल रिलेशन है जैसा वो है वो वैसा रहेगा, लेकिन उसके बीच में अगर अब मैं उनको डिफेंड करूं तो ये चीज़ गलत होगी, क्योंकि अब वो भाजपा के नेता हैं। अब भाजपा के नेता हैं, अब भाजपा के लोगों को देखना है। जहां तक मुझसे हो सकता था मैंने अपने तरफ से 100% दिया है। जब तक मेरा और उनका संबंध था मैंने उनको अपनी तरफ से बिल्कुल 100% दिया है और कल तक आपने देखा होगा कि मैंने उनको 100% दिया है। अब आगे जो हमारा पर्सनल रिलेशन है वो बहुत ही बढ़िया रहेगा, बहुत ही बढ़िया रहेगा। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि वो आगे बढ़ें, अपने आप को जैसे वो अच्छे नेता हैं, लोगों के काम करें, बढ़ चढ़ कर काम करें, हमें इससे कोई भी एतराज़गी नहीं है। लेकिन आपने जो ये कहा, बार बार एक संशय चल रहा है कि क्या बीजेपी को आप क्रिटिसाइज़ करेंगे? हाँ, ज़रूर करेंगे, क्यों नहीं करेंगे।
लेकिन जिनके साथ आप छाना बिछाना चले हैं वही उस पार्टी में चले जाएं जिसको आप, जिनकी नीतियों को आप गलत कहते रहे हैं और जो यूथ के साथ हो रहा है उसको लेकर आप यूथ के साथ खड़े होकर बीजेपी को अपोज करते रहे हैं, तो क्या बलवंत सिंह मनकोटिया को ये नहीं लगेगा कि सतबीर सिंह मन्हास जो हमेशा मेरा साया बन के मेरे साथ चला है, तो अब वो क्या वो क्या करेगा? वो तो मजबूर हो गया। तो वो तो उन्होंने क्या आपसे बात की कल ज्वाइन करने के बाद कि मैंने ज्वाइन कर ली है, अब हम इस तरह से काम आगे करेंगे या फिर उसके मुद्दे को उठाएंगे, उसमें आपका क्या रोल रहेगा? क्या कोई बात हुई अभी तक?
देखिए, मेरी कोई बात नहीं हुई अभी तक। मेरे को सिर्फ मैसेज आया था उनका, मैसेज व्हाट्सएप पे हुआ, तो उसमें उन्होंने, मैंने उनको मुबारकबाद दी कि उन्होंने नई पारी शुरू की है, जो उनके लिए बड़ा ज़रूरी था। जिस तरीके के सरकमस्टांसिस थे, जिस हिसाब का उनका कद था, उनको पार्टी कोई ना कोई पकड़ना ज़रूरी था, जिस तरीके का माहौल जे एंड के में है, तो उन्होंने पकड़ लिया। इसमें मुझे कोई एतराज़ नहीं। अभी वो आएंगे तो बात होगी, उसके बाद बाद में देखा जाएगा।
लेकिन आप आपसे जाने के बाद क्या आप लोगों ने या उनके अपने जो नियर बाय लोग थे उन्होंने ये नहीं उनसे कहा कि आप जो दूसरी पार्टी में जाना उससे बेटर है कि पैंथर पार्टी में क्यों नहीं, अपनी ही पार्टी जो आपके घर की पार्टी थी उसको मजबूत क्यों नहीं करते हो, दोबारा अपनी ही पार्टी में आइए ना आप।
लेकिन देखिए, उसमें बहुत ज़्यादा अड़चने थी, वहाँ पे वो नहीं आ सकते थे, वो हम आपको बता नहीं सकते। वो अभी भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा अड़चने थी पैंथर पार्टी में, इसलिए उन्होंने ये रास्ता चूज़ किया। कल भी आपने उनका देखा होगा, उन्होंने भीम सिंह जी का जिक्र किया, उनकी बातों का जिक्र किया। इससे पता चलता है कि वो भीम सिंह जी को कितना प्यार करते थे, वो तो आपको पता चल गया होगा। लेकिन रही पैंथर पार्टी की, वो ऑप्शन उनके लिए क्लोज ही था एक किस्म का, क्योंकि वहाँ पे लड़ाई बहुत थी, तो जिस लड़ाई से वो निकलना चाहते थे और फिर से वो उस चीज़ों में घुसना नहीं चाहते थे।
तो बीजेपी से बेटर था, गुलाम नबी आज़ाद की पार्टी भी तो अपना ऑप्शन, एक ऑप्शन आ गई थी।
आज़ाद साहब अच्छे लीडर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बलवंत सिंह जी ने अपने हिसाब से देखा होगा, जैसे उनके लोगों को सूट करता होगा, उन्होंने उस हिसाब की पार्टी पकड़ी। आज़ाद साहब बड़े अच्छे कदावर नेता हैं, लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि वो अब बीजेपी के नेता हैं। अब मेरी उनसे बात नहीं हुई।
तो आप क्या अपना अब आगे अपने उनके साथ चलोगे, उनके उनके उनको जैसे आप कहते हो मैं उनको डिफेंड करता रहा हूँ, तो अब आप डिफेंड नहीं करोगे कोई चीज़ों को लेकर?
देखिए, अब मैं कैसे डिफेंड करूंगा? वो एक पार्टी में है, उस पार्टी का मैं, उस पार्टी को मैं कोसता हूँ और उसकी पॉलिसीज के मैं खिलाफ हूँ। मैं युवाओं के साथ चलता हूँ, उस पार्टी का मैं कुछ हूँ ही नहीं, तो मैं कैसे उनको डिफेंड करूँगा? हो सकता मैं करूँ।
वो, वो बोले आप अभी आइए ज्वाइन कर लीजिए मेरे साथ, क्योंकि हम
अभी तक अभी तक उन्होंने मुझे कुछ ऐसा बोला नहीं।
अगर बोलेंगे तो?
नहीं, अगर बोलेंगे तो देखा जाएगा, लेकिन मेरी
मतलब सतबीर सिंह मन्हास भी बीजेपी में चला जाएगा।
वो वो टाइम की बात रही कि मैं वहाँ पे जाऊँगा नहीं जाऊँगा, अभी तक मेरी इस मुद्दे में कोई बात नहीं। बाकी रहा पॉलिसीज को लेकर क्रिटिसाइज करना, मैं करता रहूँगा।
लेकिन एक होता है ना कि करनी ही नहीं है, चाहे जो कुछ मर्जी हो जाए। एक होता है चलिए सोचूंगा।
देखिए, सियासत में कोई पता नहीं होता, लेकिन अभी मैं आपको मौके पे बोल रहा हूँ कि मैं जैसे बीजेपी को उसकी पॉलिसीज़ को लेकर क्रिटिसाइज करता हूँ, करता रहूँगा। अभी आज का एक मुद्दा पकड़ लीजिए ना, आप डेली एक्सेलसर की खबर देख रहे हैं ना, वो पंचायत आप उस पर आइए, छोड़िए अब वो जो
पंचायत असिस्टेंट जी, चैप्टर, बड़े सारे मुद्दे हैं, वो तो आज जिस तरह से वो
आपने देखा। देखिए, बात करनी है युवाओं की, आज मैं उन युवाओं को क्या कहूँगा कि मैं आपकी बात नहीं करूँगा, क्यों नहीं करूंगा? अब आज आप देखें, पंचायत अकाउंट असिस्टेंट धांधली पाई गई है, फॉरेस्टर में आपको पता है 4 करोड़ रुपया पकड़ा गया है। सीबीआई को तो मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूं जिन्होंने इतने इनकी पोलें खोल दी हैं। जम्मू कश्मीर का युवा बर्बाद हो रहा है। अब तो मैं तो बीजेपी से ये जवाब मांगना चाहता हूँ, ज्वाइनिंग की बात रही बाद में, जब तक मैं लोगों के बीच में हूँ, दोस्तों के बीच में हूँ, नौजवानों के बीच में हूँ, जो पीएचई वालों के बीच में हूँ, हर एक के बीच में मैं उनकी बात करूँगा।
कि वो टाइम चला गया। अब मैं कैसे किसी को हर मामले में डिफेंड कर सकता हूँ? हो सकता है मेरे डिफेंड करने से उनको बीजेपी को बुरा लग जाए।
लेकिन बीजेपी तो ये कह रही है ना कि चलिए अगर जो धांधलियाँ हुई थी, हमने सीबीआई इंक्वायरी हुई हमारे द्वारा ही, कहीं ना कहीं केंद्र में हमारी सरकार है, हम उसको लेके चल रहे हैं, तो जो जो इसमें इन्वॉल्व होगा हम उसे पकड़ेंगे।
हाँ।
लेकिन जो अ, मा, मास इसमें स्कैम हुआ है, उस स्कैम के बारे में अब फिर वही वाली बात आती है कि केंद्र में बीजेपी 2014 से है।
नहीं इसका दो, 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 दो मिनट में आपको एक बात बताता हूँ। बीजेपी तो कहती है बार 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 कहती है हम करा रहे हैं, हम करा रहे हैं। तुम सब करा रहे हो, लेकिन मेरी बात सुनो, जो नौजवानों के तीन तीन चार चार आठ आठ दस दस साल चले गए, जो पढ़े लिखे नौजवान खज्जल हो रहे हैं, उनका क्या? तुमने तो कह दिया सेंटर में हमारी सरकार है, तुम करा दोगे, करा दोगे, करा दो, क्या कराओगे आप? बच्चे रो रहे हैं, कश्मीर में बच्चे रो रहे हैं, जम्मू में बच्चे रो रहे हैं, हर बच्चा रो रहा है, अभी काल आ रहा है, बीजेपी क्या करेगी?
और अभी
हम करवा देंगे, बस बात खत्म हो गई।
तो अब क्या अब क्या लगता है जो पंचायत पंचायत अकाउंट ये पंचायत अकाउंट्स का जो पेपर हुआ वो भी कहीं है, उस पर भी गाज तो नहीं गिर जाएगी?
बच्चों का फ्यूचर खराब कर दिया, अब करवा देंगे। गाज तो गिरनी चाहिए, क्योंकि बहुत ईमानदार रो रहे हैं, बहुत ईमानदार बच्चे हैं जो रह गए। मुझे अभी भी कॉल आया था, वो बच्चे रह गए, उनका क्या कसूर था?
क्या कह रहे हैं बच्चे?
आप कह देंगे सीबीआई इंक्वायरी कर, वो यही कह रहे कि हमारा जो फ्यूचर स्पॉइल किया इसमें हमारा क्या कसूर है? आपने तो एक दिन कह दिया कि हमने सीबीआई इंक्वायरी करवा दी, आपने कह दिया जेकेपीएससी वाले कितने बच्चे आपने उनको खज्जल कर दिया, वो बच्चे रो रहे हैं, अब फिर से एग्जाम आ रहे हैं, एज इलेक्शन के लिए लड़े। अब एलजी साहब से मैं ये भी कहना चाहूँगा कि जिन बच्चों ने कोर्ट से एज इलेक्शन ली थी उनको कंटिन्यू कीजिए, फिर उनके साथ धोखा किस बात का? जिन्होंने पिछली बार एग्जाम दिए थे उन सबको जस्टिफाई करके अब भी एग्जाम देने दिए जाएँ। बच्चों के लिए एक मुसीबत होना है, आप तो कह देंगे हम करवा देंगे, होता क्या? कुछ नहीं होता है, जो एलजी साहब का हुक्म आता है वही चलेगा। बच्चे क्या करेंगे? पूरे जे एंड के का यूथ इस वक्त खज्जल हो रहा है। अभी आप ट्विटर हैंडल खोलिएगा अपना, देखिएगा बच्चे क्या क्या लिख रहे हैं। कोई नौकरी नहीं है यहाँ पे, कोई कुछ नहीं है, सिर्फ हमें ठगा जा रहा है, बेवकूफ बनाया जा रहा है, यही कहा जा रहा है हम सीबीआई इंक्वायरी करा देंगे। ये सब बातों का जवाब बीजेपी को देना पड़ेगा, क्योंकि सत्ता में वो थी, एग्जाम उनके पहले हुए, ये सब उनको देखना पड़ेगा।
बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स के घरों में छापे पड़े, तो लगता है किसी पे कार्रवाई होगी? क्योंकि सीबीआई ने तो बड़े बड़े मामले दर्ज किए, उस पर हुआ, लेकिन बाद में ठंडे बस्ते में चला जाता है।
देखिए, इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि आप जो बात कह रहे हो,
लेकिन मतलब उस पर कुछ होगा आपको लगता है? क्योंकि सीबीआई तो कार्रवाई करती है, लेकिन जो बड़े बड़े कहते हैं ना कि छोटी मछलियों पे छोटी मछलियां जो हैं वो तो जाल में फंस जाती हैं, लेकिन बड़ी मछलियां उसे काट के बाहर निकल जाती हैं। तो बड़ी मछलियां जो बिग फिशेज हैं उस पर क्या नकेल कसी जाएगी? क्या सरकार उस मंशा से काम कर रही है?
बिल्कुल बिल्कुल
कर रही है। तो अभी अभी सतबीर सिंह मन्हास क्या आ, अब जैसे आप बीजेपी को क्रिटिसाइज़ जैसे आप करते हो, उसकी पॉलिसीज़ को क्रिटिसाइज़ करते हो, तो क्या करोगे आगे आप? क्योंकि बलवंत सिंह मनकोटिया जिनके साथ आप चलते रहे हो, छाना बछाना हर जगह खड़े होते रहे हो, उनके वो जिन जिन आवाज़ चीज़ों को लेकर आवाज़ बुलंद करते रहे हैं, तो आप उनके साथ हमेशा खड़े रहे हो, लेकिन अब क्या करोगे आप? आप तो कहीं ना कहीं अकेले पड़ गए हो।
कुछ नहीं करेंगे, कुछ ना कुछ तो करेंगे हम, लेकिन बस यही कहना है कि जो आप बार बार कह रहे हो
हम्म।
कि हम
क्योंकि युवाओं की बात करने वाले ज़्यादा लोग दिखते नहीं हैं, ऑपोजिशन की आवाज़ उतनी बुलंद नहीं है। कई सारे बड़े बड़े स्कैम्स हुए, ऑपोजिशन खुल के बोल नहीं पाता यहाँ पर, डर का खौफ का। लेकिन कुछ लोग अगर जैसे अगर हम बलवंत सिंह मनकोटिया की बात करें, दो हज़ार दो हज़ार दो में और 2008 में वो विधायक बन के आए, लेकिन अब उधमपुर से ही अगर वो आएंगे तो वहाँ पे पवन गुप्ता भी हैं, तो क्या बीजेपी बलवंत सिंह मनकोटिया को टिकट देगी या पवन गुप्ता को देगी? वहाँ भी तो लड़ाई रहेगी ना, तो आखिरकार होगा क्या? आप लोग उनके साथ चलने वाले हैं और तो विपक्ष के नाते आप लोग आवाज़ तो उठाते थे, लेकिन वो सभी चेहरे अपनी पार्टी में ले अगर ऐड इन कर रहे हैं तो विपक्ष की आवाज़ कौन बनेगा?
देखिए, विपक्ष की आवाज़ किसी ना किसी को तो बनना पड़ेगा। हो सकता है हम बने विपक्ष की आवाज़, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म। हम्म। लेकिन बात उठाते रहेंगे लगातार, तभी तो आवाज़ बनेगी।
नहीं, आवाज़ तो उठाते रहेंगे, क्यों नहीं उठाएंगे? वो हमारा, वो एक हमारा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आवाज़ को उठाना चाहिए और वो हम हमेशा उठाते रहेंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो अभी अभी बलवंत सिंह मनकोटिया जो कि हमने उनको कई से अलग अलग दौर देखे, तो क्या भविष्य आप उनका देखते हैं? क्योंकि साथ चले हैं, उनकी आइडियोलॉजी को समझते हैं, उनको समझते हैं, क्या क्या देखते हैं भविष्य उनका बीजेपी में?
देखिए, बीजेपी में बहुत अच्छा भविष्य है बलवंत सिंह मनकोटिया जी को।
हम्म।
उनको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनती तो वो हैं, वो आप देख सकते हैं।
हम्म।
तो मैं बस यही चाहता हूँ कि जल्द से जल्द कोई।
लेकिन मायूसी हुई वो बीजेपी ज्वाइन करके?
नहीं, नहीं, मायूसी क्या होगी?
आपके चेहरे से लग रहा है।
मायूसी कोई इतनी मायूसी नहीं
या उन्होंने आपस में डिस्कस अपने लोगों से ये नहीं कहा था कि मैं बीजेपी में जाऊं कि नहीं जाऊं, कोई विचार विमर्श नहीं किया था?
देखिए, हमसे कोई इस प्रकार का विचार विमर्श तो हुआ नहीं।
हाँ।
वो बीजेपी में गए हैं तो अच्छी बात है, इसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं।
हाँ। हाँ। अब आप क्या आप क्या कहेंगे? और आम आदमी पार्टी जो यहाँ पर एक एक ऑप्शन बन के आई लोगों के लिए, क्योंकि दिल्ली के बाद पंजाब में उनका जो आ, जिस तरह से रिजल्ट रहा, जम्मू कश्मीर में पुरजोर वो ताकत लगा रहे हैं, तो आप आम आदमी पार्टी से निकालने के जाने के बाद कहीं ना कहीं जो एक होता है ना कि औहदा, एक बंदे का लेवल, वो गिरा नहीं है?
पता नहीं।
कुछ नहीं कहेंगे इसके ऊपर?
नहीं, नहीं।
तो ये सतवीर सिंह मन्हास थे, क्योंकि बलवंत सिंह मनकोटिया के साथ चले हैं, उनकी साथ हर बात को उन्होंने उठाया है। आ, लेकिन जिस पार्टी को ये क्रिटिसाइज़ करते रहे, इनके बड़े क्लोज शख्स जो नेता, वो उस पार्टी में चले जाते हैं। अब इनके पास विकल्प क्या है? बोलेंगे, ये तो कह रहे हैं कि मैं आवाज़ उठाऊंगा, जनता की आवाज़ उठाऊंगा, तमाम मुद्दों पे पटल पर जाकर आवाज़ उठाता रहूँगा, लेकिन मुझे अगर बीजेपी के लिए ज्वाइन करने के लिए कहा जाता है तो मैं सोचूंगा। अभी ना नहीं बोली है, लेकिन सबसे बड़ी बात, क्या तमाम वो लोग जो एज ए अपोजिशन आवाज़ उठाते रहे हैं, क्या एक एक करके बीजेपी में वो बीजेपी में जाते रहेंगे और एक विपक्ष की आवाज़ है वो कमज़ोर होती रहेगी? ये देखना लाजमी रहेगा। जम्मू से ख्वाहिश पटियाल की रिपोर्ट।